कुछ भी स्टार्ट करने से पहले अगें जो डिस्क्रिप्शन में लिंक है वहाँ जाओ भाई नए चानल को सब्सक्राइब कर लोगा यह बच गया तो अच्छी बात है नहीं बचा तो उस पर जाना पड़ेगा हूँ और अगर यह बच गया तो उस पर आपको मेरे जो दूस इस जी अचाने वाले ओर बात कर नाले है तायर के बारे में बेस तायर बात कर लिए नहीं सुन पा रहे हैं बट आप लोग को यह वीडियो इस ही अंगल से देख नहीं पड़ेगी माथ फरस्ट पर संपेक्त से बादर बात कर डूस का जो यह तो यह नहीं यह वोता है यह इस अबल तो फोकस काफी जादा हाँ टायर वेर इंडिकेटर यह होता है और वह बताने वाना हो कि यह कौन सा टायर है हलाकि जो लोग के टीम की बाइक्स यूज करते हैं और जो भी पुराने के टीम यूजर थे उन्हें समझ में आगया होगा यह कौन सा टायर है तो मुझे बिल्कुल भी जरुवत नहीं है तो एक चीज मैं बता दू कि यह जो टायर है यह अपोलो अपर आगया बिकॉस मैं इचाहता था कि मैं आप लोग को सड़े वे एंगल से वीडियो दिखा हूँ जो कि मुझे पसंद नहीं ऐसी एंगल से वीडियो देखना तो आप लोग को मैं अच्छा भी जा सकता है बहुत जादा एक प्रूमेटर्स हम लोग उसपर चल सकते हैं मतलब ऐसा ऊप्रूमेटर्स थे पड़ा की बहुत जादा मेह की बहुत जादा सेंगा भी नहीं है और एक चीज़ और मैं बता दू करे भाधू के लिई क्लूमेटर थे पर से जो है वो क्या कहते हैं कॉर्णरिंग भी कर सकते हो अब एक चीज में बता दू यह जो है वो एक soft compound टायर है मतब mixed compound का है बट वो hard compound वाल नहीं है मतब soft compound टायर है और इसकी pricing जो है वो 5 से 7000 के बीच नहीं आपको मिल जाएगी ठीक है पांसे 7000 पर बहुत जाला price नहीं होती है KTM और यह 300cc की motorcycle के टायर के लिए पांसे 7000 रुपे का एक की बात कर रहा हूं मैं दोनों की बात नहीं कर रहा हूं मतब 10-12000 रुपे का setup को अराम से मिल जागा बट प्राइज जो है वो शहर से शहर में वैरी भी कर सकते हैं अब आते हैं में मुद्धे पर यह जो है वो ड्यूर कंपाउंट टायर है यह सिलिका और कारवन में नहीं पता कौन चावसाइड बट हां ठीक है अर इसका जो कॉंटाक पैच है रोड पे वो अच्छा है कि वो इस तरीके के गूरूज है जो भी टाइप के गूरूज है वो हाइड्रो प्लेणि नहीं होने लेते हैं हाइड्रो प्लेणि पर कभी और बात करेंगे बट मैं सिंपल से एक चीज यह टर्म बता दू कि हाइड्रो प्लेणि का मतलब यह होता है कि जब बारिश होती है जैसे मैं यह शहर में रहा हूं मेरे मुंबई वाले भाई लोग मों समझ रहूंगे या जो भी भाई लोग ज अधर चाण रहा है बहुत अधर के साथ नहीं पाणी के लेवल मतलब जो लेयर है रोड पर उसके साथ होता है उस वज़े से आपके ऐसलने के चांस बहुत जादा है बहुत कुछ है उसके बारे में बात करेंगे बट मैं इतना बता दू क्यूंकि इस वीडियो का मैं ऐसा कि आप लोगों को एकदम अच्छे समझ माल है तो असानी हो समझ देम और complicated complex videos जैसा नाओ तो ऐसा है कि वेट में बहुत अच्छा परफॉंग करना है हां बट अगर आपके बाइक में तायर हजर नहीं लगाए तो पता नहीं आपके कप्रों क्या होगा या फिर अगर आप ते लिन में किसी को मिठा के लेकर जा रहे तो उसके कप्रों क्या होगा बट बाकी very good very good यह इसको पाणी है उसको काफी दूर अटाता है उसके बाद 20 अब बहुत सारे ला आते हैं मतलश अगर है बताऊं तो यह सब्लिशी को कभी किसी और में बताऊंगा आप इस चीज मैं बता दू कि फाबरीक बेल्टे टार भी होते हैं और बेट इस जो रोड और आपके टार के बीच में जो contact patch है उस पर जो stability है वो उतनी अच्छी नहीं होती है fabric belted tire में जितनी अच्छी steel belted tire में होती है अब ये चीज समझने के लिए तो और deep में जाना पड़ेगा बस इतना समझ लो आप कि ये जो है ये अच्छी चीज है ये होनी चाहिए तो ये सारी चीजें है और प्राइजिंग में बताऊ तो काफी कम है मैंने पहली बता दिया और अब अगर अपना review में बताऊ तो वह ये है कि star को almost almost जादा नहीं बट मैंने 3-3-4,000 km चलाया होगा because अभी मेरी बाइक में 14-16,000 km ही किया है और ये दूसरा set of tire है पहले जो मेटजिलर से उसके बाद मैंने पिरेली के दूसरे लगाये थे उसके बाद मैंने रॉस्तो टू लगा लिए थे अभी भी फ्रेंट पर रॉस्तो टू ही है because मुझे पता नहीं कि उससे बहुत अलप्यार है तो बहर राउट होने आला है प्रॉपर ले नहीं हो गया बट हां इतना हो गया है कि वह कभी भी दोखा दे सकता है तो मैं उससे चेंजगर वाल हुआ है तो अगर मैं अपना review बताऊं तो एक चीज है ये चलता तो बहुत बहुत चलेगा लिटरली काफी चलेगा जो नॉर्मल इस रेज के टायर है उसके मुकाबले में काफी उनके मुकाबले में काफी ज़ादा चलने वाला है और आपको अच्छी मायले प्रॉइड करते हैं मायले मतलब आप ज्यादा किलोमेटर्स चला पाएंगा बगर आप अ जाने वाला है मतलब 15 हो गाएं और 15 और हो जाएंगे तो मतलब मेरे ओडो मीटर पर 30,000 किलोमेटर होंगे उससे पहले यह कहीं नहीं जाने वाला उतना अराम से चल जाएगा तो आपको इस चीज़ की टेंशन लेने की कोई ज़रूत नहीं है तो अगर आपकी प्रायोरिट कारे में बाद में सोचें बट अगर आपको एक बजट टायर चाहिए डेली उसके लिए दिस वन इस बेस्ट और यू शुद गो फॉर इस वीडियो अलबाट टायर आपको कुछ समझ मया होगा और आप अच्छा ही डिसेजन ले सकते हैं क्या आप कॉंसा टायर लोगे वैस और आपको कुछ बड़ता न आपको कुछ समझ में अच्छा है मैं अच्छा ऑपको कार अच्छा है विड्योता।क विपगा वागे डिसेजन वीडियोता है आपको का थेखिए अट सब्सक्राइब तक पार इसो का शॉब्सी सांगी अटूू